गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से UPPSC और UPSSSC से संबंधित सभी परीक्षा अपडेट्स आपको समय से देते रहते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे रेगुलर अपडेट्स के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा जो लोग जूनियर असिस्टेंट या फिर और किसी UPSSSC के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन आपको करा रहा हूं, जो आप हमारी जीएस और हिंदी की दो प्लेलिस्ट पे जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज न्यूज़पेपर में क्या-क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हमारे छपे हैं जो कि एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ये देखिए, सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट है, नए और पुराने आयोग के बीच साल भर से झूल रही असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती। तो ये मैं कई बार कवर कर भी चुका हूँ। जून के बाद से सैकड़ों पद पड़े हैं खाली। नए आयोग के गठन के बाद ही निदेशालय तैयार करेगा रिक्त पदों का ब्यौरा, जो कि अभी तक आपका तैयार नहीं हो पाया है। पिछले एक साल से इसकी बात चल रही है लेकिन अभी तक ये नहीं हो पाया। इवन आप देख लीजिए, अगस्त 2022 में असिस्टेंट प्रोफेसर के 1017 पदों पर आवेदन भी आपके ले लिए गए हैं। पूरी प्रक्रिया उसकी पूरी हो चुकी है, लेकिन अभी तक उसका एग्जाम भी नहीं करा पाया है आयोग, क्योंकि नए आयोग का गठन अभी तक नहीं हुआ है। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में 30 जून के बाद बड़ी संख्या में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद खाली हो गए हैं, लेकिन अभ्यर्थियों को इन पदों पर भर्ती के लिए इंतजार करना होगा। अभी तो यह भी तय नहीं है कि पुरानी भर्ती कब पूरी होगी। अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर भर्ती की जिम्मेदारी उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग यानी UPHESC के पास है, लेकिन भविष्य में नया शिक्षा चयन आयोग ही यह भर्ती कराएगा, पर नया आयोग अभी तक अस्तित्व में नहीं आ सका है। आयोग हर साल उच्च शिक्षा निदेशालय से असिस्टेंट प्रोफेसर के रिक्त पदों का अधियाचन मांगता है और निदेशालय क्षेत्रीय उच्च शिक्षा अधिकारियों से रिक्त पदों का विवरण लेकर आयोग को अधियाचन भेजता है। उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग और उच्च शिक्षा निदेशालय के सूत्रों का कहना है कि UPHESC के अध्यक्ष का पद फरवरी 2023 से खाली पड़ा है। अब आप देख लीजिए, कम से कम छह महीने से तो ये पद खाली पड़ा है, आपका अगस्त आ गया है। वहीं सदस्यों के भी छह में से चार पद आपके खाली हैं, तो दो केवल मेंबर हैं, उसमें से भी छह पद खाली हैं। लेकिन देखिए जो कमीशन है नया वाला, इसमें आपके ज़्यादा मेंबर हैं, इसमें ग्यारह मेंबर हैं और एक इसमें चेयरपर्सन है, तो इसमें बारह मेंबर्स की बात की जा रही है। कोरम पूरा ना होने के कारण UPHESC में अब तक रिक्त पदों का अधियाचन नहीं मांगा है और इसी वजह से निदेशालय ने भी क्षेत्रीय उच्च शिक्षा अधिकारियों से असिस्टेंट प्रोफेसर के रिक्त पदों का ब्यौरा नहीं मांगा। जबकि जून 2023 में शिक्षकों की सेवानिवृत्ति के बाद कई सैकड़ों पद आपके इसमें खाली पड़े हैं, तो जून 2023 में कई सारे शिक्षक इसमें रिटायर हुए हैं, तो उसके बाद भी कुछ और पद इसमें खाली हो गए हैं। वहीं विज्ञापन संख्या इक्यावन के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के 1017 पदों पर भर्ती का भी कोई अता पता नहीं है, जिसकी मैं आपसे बात कर रहा हूं अगस्त 2022 में। इन पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया अगस्त 2022 में पूरी हो चुकी है, लेकिन कोरम पूरा न होने के कारण भर्ती के लिए परीक्षा की तिथि घोषित नहीं की जा सकी। आवेदन प्रक्रिया को साल भर पूरे होने वाले हैं और अभ्यर्थी अभी भी नौकरी के लिए भटक रहे हैं। तो देखिए पूरा फॉर्म वगैरह सब भर गया है, लेकिन एक साल तो ये फॉर्म भरा हुआ हो गया, एग्जाम तो अभी तक इसका हुआ नहीं, पता नहीं रिजल्ट कब तक देंगे। असिस्टेंट प्रोफेसर के 1017 पदों पर भर्ती के लिए तकरीबन एक दशमलव चौदह लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। अभ्यर्थियों को अब नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन का इंतजार है ताकि भर्तियां आगे बढ़ सके। अभ्यर्थियों का कहना है कि जून के बाद कॉलेजों में शिक्षकों के सैकड़ों पद खाली हो चुके हैं और पहले से रिक्त पदों की प्रक्रिया अभी तक अधूरी पड़ी है। तो देखिए अभी ये नया शिक्षा सेवा चयन आयोग की वजह से पहले की बहुत भर्तियां पूरी नहीं हो पा रही हैं। तो मेरा तो यही मानना है कि जल्दी से जल्दी इस आयोग का गठन किया जाए ताकि शिक्षक भर्ती में थोड़ी सी तेजी आ सके, क्योंकि देखिए दो भर्तियां ऐसी होती हैं, एक तो शिक्षक की और एक पुलिस की, इसमें सबसे ज़्यादा बच्चे एब्जॉर्ब होते हैं क्योंकि इसमें भर्तियां थोड़ी सी ज़्यादा आती हैं। अगला देखते हैं, नीट काउंसलिंग में 18,717 शामिल, तो आपके मेडिकल वगैरह के लिए। प्रदेश में एमबीबीएस व बीडीएस के लिए पहले चरण की काउंसलिंग में शनिवार शाम तक 18,717 अभ्यर्थियों ने धरोहर राशि जमा कराकर पंजीकरण आपका इसमें करा लिया है। तो इसमें कॉशन मनी वगैरह रखकर अभिलेखों के ऑनलाइन सत्यापन के बाद शनिवार देर शाम चिकित्सा शिक्षा महानिदेशालय ने पंजीकरण कराने वाले अभ्यर्थियों की मेरिट सूची जारी कर दी है। तो एक ये न्यूज़ थी। आगे देखते हैं, पीजीटी 2016 के रिक्त पदों पर दो को काउंसलिंग, तो शिक्षा निदेशालय ने जिला विद्यालय निरीक्षकों के माध्यम से करा लिया सत्यापन। अशासकीय सहायता प्राप्त यानी एडेड माध्यमिक विद्यालयों के लिए प्रवक्ता संवर्ग यानी पीजीटी 2016 की भर्ती परीक्षा के रिक्त पदों पर अवशेष पैनल यानी वेटिंग लिस्ट से नियुक्ति दी जाएगी। माध्यमिक शिक्षा निदेशक महेंद्र देव के निर्देश पर इस भर्ती के रिक्त पदों का सत्यापन जिला विद्यालय निरीक्षकों के माध्यम से शिक्षा निदेशालय प्रयागराज ने करा लिया है। अलग अलग जिलों में अलग अलग विषय के रिक्त मिले 110 पदों पर काउंसलिंग कराकर विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया शिक्षा निदेशालय में 2 अगस्त को पूरी करा ली जाएगी। तो इसमें 110 पदों पर वेटिंग लिस्ट से आपके चयन किया जाएगा। यह पद उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा विज्ञापन जीरो दो ऑब्लिक दो हज़ार सोलह प्रवक्ता के अंतर्गत मूल चयनित अभ्यर्थी के आवंटित संस्था में कार्यभार ग्रहण न करने से रिक्त हैं, जिसकी वजह से टीचरों की भी कमी हो रही है। तो इनको वेटिंग लिस्ट से आपकी नियुक्ति दी जाएगी। तो ये काफ़ी एक अच्छा स्टेप है। आगे चलते हैं, दो दिन होगी राज्य विश्वविद्यालय की परीक्षा। तो विश्वविद्यालय प्रशासन ने जारी किया प्रवेश परीक्षा का संशोधित कार्यक्रम और इसके अलावा प्रवेश परीक्षा का पैटर्न भी आपका जारी कर दिया गया है। यहाँ पर आप पैटर्न पढ़ सकते हैं। विश्वविद्यालय प्रशासन ने प्रवेश परीक्षा का पैटर्न भी जारी कर दिया है। प्रवेश परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी और बहुविकल्पीय प्रकार के कुल 100 प्रश्न इसमें पूछे जाएंगे। इसमें quantitative ability, data interpretation, reasoning, English language comprehension से 20-20 सवाल सभी प्रश्न पत्रों में होंगे। और पांचवा छह को होगी प्रवेश परीक्षा, 9 अगस्त को आपका घोषित किया जाएगा इसका परिणाम। बात हो रही है प्रोफेसर राजेंद्र सिंह राज्य विश्वविद्यालय की, ठीक है।
अगला देखते हैं, एलएलबी समेत कई पाठ्यक्रमों में दाखिले के लिए कट ऑफ जारी। तो ये कल भी मैंने कवर की थी न्यूज़। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में आपकी काउंसलिंग वगैरह चल रही है तो उसमें कट ऑफ इसका जारी हो गया है, यहाँ पर आप कट ऑफ पूरा पढ़ सकते हैं। अगला देखते हैं, इस बार देखिए ये थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। इस बार भी टीईटी के या टेट के आसार कम, ये बोला जाता है टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट या शिक्षक पात्रता परीक्षा जो होती है, प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापक भर्ती के लिए अनिवार्य उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी यूपी टेट इस साल भी होने के आसार नहीं है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यूपी टीईटी कराने की जिम्मेदारी परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय से लेकर प्रस्तावित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग को सौंपी है। देखिए ये भी इसी वजह से अटका पड़ा है क्योंकि पीएनपी पहले इसको कराता था, लेकिन अब इससे लेकर भी इसको नया जो शिक्षा सेवा चयन आयोग बन रहा है उसको देने की जिम्मेदारी ली गई है शासन के द्वारा, लेकिन अभी तक आयोग का गठन तो हो नहीं पाया, तो एग्जाम इस साल होने के चांसेस भी कम है। टीईटी कराने में न्यूनतम चार से पाँच महीने का समय लगता है, जबकि नया आयोग अभी तक अस्तित्व में नहीं आ सका है। पहले आयोग की अधिसूचना जारी होगी, उसके बाद अध्यक्ष और सदस्यों के लिए आवेदन लेकर उनकी नियुक्ति की जाएगी, क्योंकि देखिए प्रक्रिया भी लंबी है, क्योंकि इसमें मैंने आपको बताया एक चेयरपर्सन है और ग्यारह मेंबर्स हैं, तो ग्यारह मेंबर्स की क्वालिफिकेशन, उनसे आवेदन लेना, जैसे यूपीपीएससी में भी आपने देखा होगा मेंबर्स के लिए क्वालिफिकेशन फॉर्म्स वगैरह आते हैं, इसी तरीके से यहाँ भी प्रक्रिया चलेगी। इसमें कम से कम दो तीन महीने का समय लग जाएगा। ऐसे में यदि आज की तारीख में भी नए आयोग की अधिसूचना जारी हो जाती है तो इस वर्ष यूपी टेट कराना नामुमकिन होगा, क्योंकि देखिए सही कह रहे हैं, जब अभी अगर होगा तो आपका चार से पाँच महीने यानी लगभग जन, जनवरी फरवरी तक जाकर आपका पूरा मेंबर्स की नियुक्ति इसमें हो पाएगी। उसके बाद कोरम पूरा होगा तब आपके आगे के काम इसमें होंगे। तो देखते हैं कब तक ये होगा। पिछले साल भी परीक्षा नहीं हो सकी, उससे पहले नवंबर 2021 के अंत में पेपर लीक होने के कारण 21 जनवरी 2022 को परीक्षा करानी पड़ी थी। तो आपका 2021 का ही लास्ट एग्जाम हुआ है। यही हाल आर ओ आर ओ का भी है। आर ओ आर ओ का लेकिन एटलीस्ट आयोग ने नोटिस जारी कर दिया है कि वो राज्य कृषि सेवा परीक्षा और आपका सहायक समीक्षा अधिकारी और एपीएस वाली जो परीक्षा है वो शायद अभी आयोग की लिस्ट में है, तो वो होने के चांसेस पूरे हैं। इसके अलावा डीएलएड की एक दशमलव तीन तीन लाख सीटें फिर रह गई खाली। 28 जुलाई कर दी गई थी। देखिए इसमें आवेदन की तिथि बढ़ाई गई थी, उसके बाद भी इसमें लगभग आपकी सवा लाख से ऊपर सीटें खाली चली गई हैं। दोबारा मौका मिलने के बावजूद अभ्यर्थियों ने इसमें नहीं दिखाई रुचि। निर्धारित निर्धारित तिथि तक एक लाख इक्कीस हजार दो सौ छियालीस अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया। तो डीएलएड प्रशिक्षण 2023 में प्रवेश को ऑनलाइन पंजीकरण के लिए दोबारा मौका मिलने के बावजूद आपकी लगभग एक लाख तैंतीस हजार सीटें खाली रह गईं। शासन की अनुमति के बाद परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने आवेदन की अंतिम तिथि 27 जुलाई और फीस जमा करने की 28 जुलाई तक बढ़ाई थी। इसके बावजूद निर्धारित तिथि तक एक लाख इक्कीस हजार दो सौ छियालीस अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया, जिनमें से निन्यानवे हजार लोगों ने एक लाख से भी कम ने फीस प्रवेश लेने के लिए फीस जमा की है। पूरी तरह से भरे हुए आवेदन पत्र के प्रिंट आउट लेने की अंतिम तिथि आपकी 30 जुलाई है, जबकि बाकी सब की जो डेट थी लास्ट वो 28 जुलाई थी। तो देखिए इस बार भी इसमें काफ़ी सीटें खाली चली गई।
इसके अलावा एक ये न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डेढ़ लाख बेरोजगारों को फीस के 290 करोड़ रुपए वापस होंगे। तो क्या है देखते हैं पूरा मामला। एकेडमिक मेरिट के आधार पर बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती के लिए दिसंबर 2012 में आवेदन के रूप में, आप देखिए दिसंबर 2012 की बात हो रही है, 290 करोड़ रुपए यानी 2.9 अरब रुपए फीस देने वाले अभ्यर्थियों को एक दशक बाद फिर से अपनी रकम वापसी की उम्मीद जगी है। तो देखिए 10 साल बाद अभ्यर्थी वापस लेने के लिए पैसे अपने उसके लिए भी भटक रहे हैं और कोर्ट में ही गए हैं। Allahabad high court की बीती 26 जुलाई को एक अभ्यर्थी राजकुमार मिश्र के मामले में सचिव बेसिक शिक्षा परिषद प्रताप सिंह बघेल को 10 दिन में फीस वापस करने को कहा है। इस मामले की सुनवाई 8 अगस्त को होगी। इसी के साथ आवेदन करने वाले डेढ़ लाख से अधिक बेरोजगारों को फीस वापस मिलने की उम्मीद जगी है। आप देखिए 290 करोड़ रुपए, कितना तो उन्होंने ब्याज ही इस पर कमा लिया होगा। तत्कालीन बसपा सरकार ने 30 नवंबर 2011 को प्राथमिक स्कूलों में बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती टीईटी मेरिट से शुरू की थी, लेकिन पात्रता में धांधली के आरोप लगते ही लगने के बाद सपा सरकार ने प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती टीईटी मेरिट के बजाय एकेडमिक रिकॉर्ड यानी शैक्षणिक गुणांक आपके जो होते हैं उसके आधार पर करने का निर्णय लिया। दिसंबर 2012 में इसका विज्ञापन जारी किया गया था। जिलों में आवेदन के लिए पाँच पाँच सौ रुपये फीस ली गई। देखिए उस समय के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा मैं इसे मानूंगा 2012 के हिसाब से। कई अभ्यर्थियों ने पिछहत्तर जिलों से फॉर्म भरा, जिसके एवज में चालीस हज़ार रुपये तक खर्च करने पड़े। पच्चीस से तीस हज़ार रुपये फीस के रूप में सरकार को दे दिए। फीस के रूप में सचिव के खाते में तो आपका यही 2.89 करोड़ रुपए यानी सॉरी 290 करोड़ रुपए के आसपास और या तो फिर 2.9 अरब रुपए के आसपास जमा हुए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर टीईटी मेरिट के आधार पर भर्ती पूरी हुई, लेकिन आपके इसके पैसे वापस नहीं किए गए। सचिव संबंधित अभ्यर्थी की फीस वापस करें, कोर्ट के निर्णय की बात हो रहा हो रही है। कई अभ्यर्थी रुपए वापसी के लिए हाईकोर्ट में याचिकाएं लगा चुके हैं। सचिव नवंबर 2018 से डाइट प्राचार्यों पर फीस वापसी टाल रहे हैं, लेकिन अब तक लेकिन अब कोर्ट ने साफ कहा है कि राशि सचिव के खाते में जमा हुई थी, इसलिए सचिव ही संबंधित अभ्यर्थी को इसको वापस करें। दस दिन में फीस वापसी को कहा, तो दस दिन में सचिव जी से फीस वापसी के लिए कहा गया है। तो देख लीजिए आप, अपने पैसे वापस लेने के लिए तो करीब ग्यारह साल इस चीज़ को हो गए हैं, अभ्यर्थी यहाँ वहाँ भटक रहे हैं और इसके लिए भी हमें कोर्ट जाना पड़ रहा है, तो स्थिति बड़ी दयनीय है, इसे आप कह सकते हैं। ठीक है, तो यही देखिए आज के सारे अपडेट्स थे जितने भी हमारे एग्जाम पे आए हैं। बहुत दिनों से देखिए यूपी ट्रिपल एस सी का तो पिछले 21 तारीख को लास्ट नोटिस आया, उसके बाद यूपी ट्रिपल एस सी का कोई भी नोटिस अभी तक नहीं आया है। कल आपकी इकतीस तारीख है, मैं बता चुका हूँ। कल हमारे चार केस लगे हुए हैं double bench में Allahabad high court में, और एक केस हमारा सेवन नाइन वन थ्री उसकी लिस्टिंग एप्लीकेशन लगी है हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में। आठ सौ छप्पन नंबर वो था, वो कल मैंने आपको दिखा दिया था। इसके अलावा उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, कल सभी अभ्यर्थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो क्वालिफाई हुए हैं वो लखनऊ पहुंच रहे हैं यूपी ट्रिपल एस सी के ऑफिस, जो कि पिकअप भवन में है। वहाँ पर आप लोग ज़रूर पहुँचिए, जो भी लखनऊ में रहते हैं वो तो ज़रूर देखे जा सकते हैं एक दो घंटे का समय निकाल कर, और जो थोड़ा बहुत उसके आसपास के एरिया में लोग रहते हैं वो भी अपना समय निकाल कर वहाँ जा सकते हैं। कल मैं एक सुबह आपको या तो मेल आईडी दे दूंगा, अगर आपको लगता है कि आप मुझे वहाँ के फ़ोटोज़ वगैरह या फिर वीडियोज़ वगैरह भेजने चाहते हैं तो आप मुझे मेल वहाँ से कर सकते हैं, तो वो मैं अपने चैनल पर ज़रूर प्रसारित करूँगा और आपकी जो भी वहाँ पर हुआ वो मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। तो कल मॉर्निंग में मैं आपको वो अपना मेल आईडी वगैरह दे दूँगा, वहाँ से आप मुझे वो भेज सकते हैं और आप लोगों के लिए मेरा पूरा समर्थन है। ठीक है, तो जो भी वहाँ लोग जा रहे हैं उनको मेरी तरफ से ऑल द वेरी बेस्ट। कल सुबह मैं इसके लिए पूरा एक फिर से वीडियो आराम से बना दूंगा, आप लोग उसकी चिंता बिल्कुल ना करें। तो यही देखिए आज के सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स थे, जो भी होगा आगे आपको लगातार मैं अपने इसी चैनल के माध्यम से अवगत कराता रहूँगा। तब तक अपनी पढ़ाई आप जारी रखिए। All the very best, thank you so much.